बात होगी धिरेंद्र शास्त्री की जिने लेकर लगातार विवाद होता जारा और इस विवाद के बीच में बयान आया है बाबा रामदेव का जिहां पतंजली के बाबा रामदेव का बयान आया है उन्होंने क्या कुछ कहा है सीधे आपको वही बताते हैं योग गुरू बाबा रामदेव ने कहा है कि कुछ पाखंडी लोग तूटके उनके पीछे पड़ गए हैं ऐसे लोग पूछ रहे हैं कि ये भगवान की किरपा क्या होती है बाला जी की किरपा क्या होती है तो ये बाबा रामदेव ने धिरेंदर शास्त्री के समर्थन में य बात कही है जिस मौके पर वो मौका भी जानना जरूरी हो जाता है उन्होंने कहा है राम भद्राचार जी जो है जो कि बताया जाते हैं कि धिरेंद्र शास्त्री के गुरू हैं उनके मंच पर खड़े होकर उन्होंने ताबर तोड़ उन लोगों को जवाब देने की कोशिश की है जो लगतार सवाल उठा रहे हैं आचार धीरेंद्र शास्त्री पर उन पर आरोप लगा रहे हैं उन्होंने आगे ये भी कहा कि ये सब अगर बिना आखों के देखनी हो तो आप पूझ भद्राचार जी को जी मैं उम्में देख लें अगर आपको बाहर की आखों से देखना हो तो आप धीरेंद्र कृष्न शास्त्री को देख लो भगवान के अनुग्रह से व्यक्ति को सूश्म जगत की अनुभूती होती है लेकिन ये गुरु की किर्पा और भगवत किर्पा से होता है उन्होंने ये भी कहा कि गुरू की कृपा भगवत कृपा से बाला जी महराज की कृपा होती है बावराम देव यहीं नहीं रुके उन्होंने समर्थन करते हुए आगे ये भी कहा कि जब गुरू और भगवान की शर्ण में रहने वाला और दैवी कृपा संपाई ने जब कोई महापुरुष आशिरवाद दे देता है तो व्यक्ति संकटों से मुक्त हो जाता है और यही काम धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री जी कर रहे हैं आगे उन्होंने ये भी कहा कि जहां तक बात रही तर्क वितर्क की जिनको तर्क करना है वो महराज जी यानि कि रामभ भद्राचारी जी के पास आजाएं जिनको चमतकार देखना है वो महराज जी के चेले महांत धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री के पास चले जाएं बाबारामदेव ने आगे ये भी कहा कि मैं तो जादा मीडिया के लोगों को फोन नहीं करता हूँ लेकिन मैंने कुछ को बोला है कि सब जगे पाखंड मत देखो कुछ ये भी देख लो कि जो सच है जो देख रहा है आखों से वो केवल एक पृतिशत है अद्रस्ट 99 जा रही है ने दावे सामने आ रहे हैं धीरेंदर शास्त्री का इसमें ये भी कहना है कि वो लोग उनके पीछे पड़े हुए हैं वो जो लॉबी है धर्मांतरन वाली धर्मांतरन के खिलाफ शास्त्री जी बोलते हैं उस वजए से वो लोग उनको टार्गेट करने की कोशि कर रहे हैं और इसलिए इस तरह की चीज़े हो रही है लेकिन बाबा राम देव की समर्थन पर आपकी क्या राया नीचे कर कॉमेंट सेक्शन में अपनी बात को आप जरूर लिखें